Good morning दोस्तों, मेरा नाम Sandeep Kumar Reddy from Ingenious Competitive Training Academy. आज हम लोग डिस्कस करेंगे ATMOSPHERE AND LAYERS। Let me tell you guys, जो कि प्लेलिस्ट के अंदर आपको 1500 से ज़्यादा वीडियो बनाया गया है, काफ़ी अच्छी अलग-अलग टॉपिक से आपको देखने को मिलेगा। ज़रूर एक बार जाके चेक कर लीजिए और अगर आपको मटेरियल चाहिए आप मुझे कॉल कर सकते हैं, हम आपको मटेरियल भी प्रोवाइड कर देंगे। सो, आज डिस्कस करेंगे ATMOSPHERE और LAYERS के बारे में, जो कि हर एक जानते हैं। अपना जो अर्थ है, अर्थ क्रस्ट में अलग-अलग LAYERS से बना हुआ है और जो ATMOSPHERE that can be divided into LAYERS based on its temperature पे आधारित पर इस LAYERS को बनाया गया है और कुल मिला के पाँच लेयर हम आपको देख सकते हैं। Those LAYERS are troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere and exosphere. ये जितने भी LAYERS हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हर लेयर का अपना अपना एक कैरेक्टरिस्टिक्स है और उसमें क्या-क्या फंक्शंस होते हैं आप देखिएगा। सबसे पहले नीचे से ऊपर तक अगर आप देखा जाए, ये ट्रोपोस्फियर होता है। This is the lowest part of the ATMOSPHERE, the part we live in. It contains most of our weather, that is clouds, rains, snow. ये आपको ट्रोपोस्फियर में देखने को मिलता है। In this part of the ATMOSPHERE the temperature gets colder as the distance above the earth increases. So यहाँ पे जब ऊपर जाते वक्त तो वहाँ पे क्या होगा, टेम्परेचर कोल्ड हो जाएगा, काफ़ी कम हो जाएगा by about 6.5 degree centigrade per kilometre. यहाँ आप देख सकते हो it gets colder, it extends to up to 18 kilometres. So 18 kilometre तक क्या होगा वहाँ पे, जैसे कि इक्वेटर के पास 18 किलोमीटर ऊपर तक आप यहाँ देख सकते हो, अगर 8 kilometres from the poles, so pole से आप यहाँ तक आप देख सकते हो अप टू 6.5 डिग्री तक टेम्परेचर घट जाएगा। सो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे above the earth increases by about 6.5 degree centigrade per kilometre. So यहाँ पे क्या होगा, इंक्रीज होगा। सो ट्रोपोस्फियर में के अंदर 75% of all the air in the ATMOSPHERE. So जो जितने भी हवा है, जैसे ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन से काफ़ी भारी होता है, जिसकी वजह से ऑक्सीजन जो है अपना धरती पर रिटेन हो जाता है। नाइट्रोजन काफ़ी हल्का होता है, इसीलिए ऊपर रहता है। सो यहाँ पे क्या होगा, अप टू 18 किलोमीटर्स और 8 kilometres up from the pole अपना जो टेम्परेचर बढ़ता जाएगा अप टू 6.5 डिग्री सेंटीग्रेड, ये आप देख सकते हो। When it comes to the next layer that is stratosphere, very important. यहाँ पे क्या, जस्ट अबव द जो भी लेयर है ट्रोपोस्फियर, उसके ऊपर जो रहेगा स्ट्रेटोस्फियर, ये ट्रोपोपॉज तक एक्सटेंड होगा। It is about 50 kilometre temperature increases due to the absorption of ultraviolet radiation from the sun. ये यहाँ पे आपको थोड़ा सा चेंज देखने को मिलेगा। ओजोन जो है is present in this layer, यहाँ पे ओजोन जो है ओ थ्री प्रेजेंट रहेगा इस लेयर में, और जो अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस है और साथ में इंफ्रारेड रेडिएशन जो सूरज से आते हैं उसको चेक करती है, मतलब उसको रोक देता है ओजोन लेयर। और ये जो लेयर है फ्री फ्रॉम क्लाउड्स, क्लाउड से काफ़ी फ्री रहेगा और hence provide ideal flying condition for large jet planes. और यहाँ पे आपको जितने भी जेट प्लेन्स हैं और साथ में अपना जो एरोप्लेन्स हैं, ये इस लेयर में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पे क्लाउड्स आपको देखने को नहीं मिलेगा। इसीलिए जितने भी, आ, फ्लाइट्स है वो स्ट्रेटोस्फीयर में आपको देखने को मिलता है, जहाँ पे ओजोन लेयर भी आपको देखने को मिलता है। ये काफ़ी डेंस होता है। अगला देखिए मेसोस्फीयर, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। Mesosphere extends to the height of 80 kilometres. यहाँ पे temperature again decreases with the height, जहाँ टेम्परेचर क्या होगा, कम हो जाएगा, reaching a minimum of near about minus ninety degrees at the mesosphere. So देखिए आफ्टर द स्ट्रेटोस्फीयर यहाँ पे मेसोस्फीयर में टेम्परेचर फिर घट जाएगा और it can directly go up to minus ninety degree centigrade. So this layer extends about 80 to 640 kilometres, इतना दूर, मतलब इतना डेंस मेसोस्फीयर आप देख सकते हो। सो यहाँ पे उसके बाद टेम्परेचर जो है ये धीरे धीरे से बढ़ जाएगा up to 1480 degree centigrade. So एक लिमिट तक माइनस नाइन्टी रहेगा, उसके बाद बढ़ के 1480 तक आपको देखने को मिलता है। सो आपको स्टार्टिंग में थोड़ा ठंडा रहेगा, उसके बाद धीरे धीरे से बढ़ जाएगा। Now it comes to thermosphere. In the, the increase in temperature is due to gas molecules in this layer absorb X-rays and ultraviolet radiation from sun. Gas molecules break up into positive and negative charge ions. Thus this layer is known as ionosphere. So काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आयनोस्फीयर कहते हैं। आयनोस्फीयर जो रिफ्लेक्ट करता है रेडियो वेव्स और allowing us to receive short wave radio broadcast and other parts of the world. बहुत ही इंपॉर्टेंट है। किस लेयर के अंदर जितने भी रेडियो वेव्स है आपको देखने को मिलेगा, वहाँ पे डाइवर्जन होगा, मतलब रिफ्लेक्ट होके वापस आएगा धरती पे, तो वो है आयनोस्फीयर, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब बात आता है एक्सोस्फीयर की। एक्सोस्फीयर एक ऐसा लेयर है extends beyond the thermosphere up to the 960 kilometres. ये जो layer it contains only gases like oxygen and nitrogen, argon and helium. So इसमें क्या है, ग्रेविटी कम रहेगा और साथ में allows the gas molecules to escape into space, जिसकी वजह से ऑक्सीजन अपना धरती पे रिटेन हो जाएगा, it stays on the earth only. In the case of nitrogen because of lighter, uh, situation as compare to oxygen, यहाँ पे क्या होगा, नाइट्रोजन और आर्गन जितने भी आप एक्सोस्फीयर में रहेगा और साथ में वहीं से वही धीरे से एस्केप हो जाएगा from the earth surface. So बहुत ही इंपॉर्टेंट है एक्सोस्फीयर में। This are the main Constituents they are nitrogen, argon and helium. Oxygen थोड़ा सा रहेगा पर मैक्सिमम आपको अर्थ क्रस्ट में ट्रोपोस्फीयर में देखने को मिलता है। These are the few important layers which you have to remember and this is my mobile number guys. If you have any kind of doubts you can call me, I can guide you. If you want the material also you can take the material from me, I can give you, and you have to, uh, send your WhatsApp number and you can directly take whatever the content you want by post at your doorstep. Thank you guys. You can share it to your friends. Please have a look in playlist for the various topics. Have a good day. Have a great life.